महेंद्र सिंह धोनी अपने क्रिकेट करियर में एक सफलतम कप्तान रहे हैं। धोनी में एक हारता हुआ मैच कैसे जिताना है वो क्षमता हम सब ने देखी है और उन्होंने कई बार ऐसा करके दिखाया भी है। महेंद्र सिंह धोनी ने अपनी कप्तानी में भारत को 2007 में टी ट्वेंटी विश्व कप, वर्ष 2011 में क्रिकेट विश्व कप और वर्ष 2013 में चैंपियंस ट्रॉफी का विजेता बनाया था। ऐसे बहुत सारे रिकॉर्ड हैं जो महेंद्र सिंह धोनी ने अपने क्रिकेट करियर में खेलते हुए बनाए हैं। आज हम आपको इस वीडियो में उनके द्वारा बनाए गए कुछ ऐसे रिकॉर्ड के बारे में बताएंगे जो शायद भविष्य में उनको तोड़ना मुश्किल है। अब बिना किसी देरी के हम आपको उस टॉपिक पे ले चलते हैं जिसके लिए आप ये वीडियो देख रहे हैं। अगर आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो कर लीजिए, जिससे आपको मनोरंजक वीडियो हमेशा सबसे पहले मिलते रहेंगे। नंबर एक, महेंद्र सिंह धोनी ने अपने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा बार स्टंपिंग करने का विश्व रिकॉर्ड बनाया है। धोनी ने अपने करियर के 350 मैचों में 178 स्टंपिंग की है। महेंद्र सिंह धोनी विकेट कीपिंग बहुत अच्छी करते थे, इसीलिए जब कोई बल्लेबाज बैटिंग करता था तो इस बात का ध्यान रखता था कि थोड़ा सा भी चूके तो महेंद्र सिंह धोनी स्टंपिंग से उसको आउट कर सकते हैं। नंबर दो, एक ऐसा कारनामा जो कि शायद ही कोई और खिलाड़ी बना सके, वो है वनडे अंतर्राष्ट्रीय मैचों में नौ बार छक्का लगाकर महेंद्र सिंह धोनी ने भारतीय टीम को विजेता बनाया है। आपको याद होगा साल 2011 में जब हम विश्व कप जीते थे तो धोनी ने छक्का मारकर इस विश्व कप को जिताया था। महेंद्र सिंह धोनी अपने छक्कों के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध हैं। इन्होंने कई सारे मैचों में बहुत ज़्यादा रन बनाए और उसमें सबसे ज़्यादा इन्होंने छक्के मारे हुए हैं। नंबर तीन, महेंद्र सिंह धोनी विश्व के एकमात्र ऐसे कप्तान हैं जिन्होंने अपनी कप्तानी में आईसीसी की तीनों ट्रॉफी जीतने का विश्व रिकॉर्ड बनाया है। मात्र एक ऐसे खिलाड़ी हैं। इस बात से आप समझ जाइए कि धोनी कितने प्रतिभावान हैं, जिनमें वर्ष 2007 का टी ट्वेंटी विश्व कप, साल 2011 का वनडे विश्व कप और साल 2013 का चैंपियन ट्रॉफी शामिल है। नंबर चार, महेंद्र सिंह धोनी ने एक विकेट कीपर बल्लेबाज के रूप में वर्ष 2005 में एक मैच में नाबाद एक सौ तिरासी रनों की पारी खेली थी, जो अभी तक एक रिकॉर्ड है। इसी पारी ने महेंद्र सिंह धोनी को पूरे विश्व में प्रसिद्ध कर दिया था और इस पारी के बाद में महेंद्र सिंह धोनी भारतीय क्रिकेट के एक उभरते हुए स्टार बन गए थे। नंबर पाँच, महेंद्र सिंह धोनी सबसे ज़्यादा छक्का लगाने वाले विकेट कीपर बल्लेबाज हैं।
उन्होंने अपने कैरियर में 213 छक्के लगाए हैं, जो कि एक विकेट कीपर बल्लेबाज के रूप में सबसे ज़्यादा हैं। विश्व के कई देशों की टीमों में विकेट कीपर बल्लेबाज हैं, लेकिन उन्होंने इससे ज़्यादा छक्के नहीं लगाए हुए हैं और शायद भविष्य में ऐसा हो भी ना पाए। नंबर छः, महेंद्र सिंह धोनी एकमात्र ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने सातवें नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए सबसे ज़्यादा शतक बनाए हैं। जी हाँ, धोनी ने सातवें नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए दो शतक लगाए हुए हैं। अभी तक ऐसा कोई क्रिकेट खिलाड़ी नहीं है जिन्होंने इस पोजीशन पर बल्लेबाजी करते हुए दो या दो से अधिक शतक लगाए हैं। धोनी की एक खासियत थी, उनको चाहे जिस नंबर पर बैटिंग करने को दिया जाए, लेकिन वो अपनी टीम को संभालते थे और मैच को जिताने के लिए पूरी कोशिश करते थे। नंबर सात, महेंद्र सिंह धोनी के नाम बतौर कप्तान सबसे ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच खेलने का रिकॉर्ड है। मतलब जितनी भी टीमें हैं, जितने भी खिलाड़ी हैं, अगर उनमें देखा जाए तो सबसे ज़्यादा मैच जिन्होंने कप्तान रहते हुए खेला है वो है महेंद्र सिंह धोनी। इन्होंने सबसे ज़्यादा 332 अंतर्राष्ट्रीय मैच बतौर कप्तान खेले हैं। इनके अंदर वो प्रतिभा थी और इसका कारण हम आपको बता देते हैं। महेंद्र सिंह धोनी कई सालों तक भारतीय टीम के कप्तान रहे हैं। महेंद्र सिंह धोनी की प्रतिभा और उनके मैनेजमेंट की वजह से टीम के कप्तान वो कई सालों तक बने रहे। नंबर आठ, वनडे क्रिकेट के इतिहास में सबसे तेज नंबर एक की पोजीशन पर पहुंचने वाले महेंद्र सिंह धोनी सबसे पहले खिलाड़ी थे। उन्होंने अपने डेब्यू के 42 पारियों के बाद ही आईसीसी वनडे रैंकिंग में नंबर एक की उपलब्धि हासिल कर ली थी। ऐसा दूसरे खिलाड़ियों को करने में सालों लग जाते हैं और उनको कई सारी पारियां खेलनी पड़ती हैं, तब भी उनको ये पोजीशन नहीं मिलती है। नंबर नौ, महेंद्र सिंह धोनी ने जिस बल्ले से साल 2011 में भारत को श्रीलंका के खिलाफ दूसरी बार विश्व चैंपियन बनाया था, उस बल्ले को क्रिकेट के इतिहास का सबसे महंगा बल्ला माना जाता है, क्योंकि उस बल्ले की एक नीलामी की गई थी जिसमें एक करोड़ रुपए उसकी बोली लगी थी। धोनी के इतने सारे फैन हैं, आप उम्मीद लगा लीजिए कि एक बल्ले के लिए लोग करोड़ों रुपए देने के लिए तैयार हैं। नंबर दस, दोस्तों महेंद्र सिंह धोनी भारत के वो एक स्टार क्रिकेटर थे जिन्होंने भारत के क्रिकेट को बहुत ऊंचाइयों तक पहुंचाया और पूरे विश्व में भारत की ठाट बढ़ाई। आज उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है। दोस्तों महेंद्र सिंह धोनी एक ऐसे क्रिकेटर और कप्तान थे जिन्होंने टीम को हमेशा संभाला। भारत का कठिन से कठिन परिस्थिति में फंसा हुआ मैच उन्होंने कई बार जिताया हुआ है। भारतीय क्रिकेट को विश्व में एक अलग पहचान दिलाने का काम उन्होंने बाखूबी किया है। हालांकि आज उन्होंने रिटायरमेंट ले लिया है, लेकिन वो आपको अभी ipl खेलते हुए दिख जाएंगे। अगर आप उनके फ़ैन हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि कौन सा रिकॉर्ड उनको आपको ज़्यादा पसंद आया। अगर आप किसी और क्रिकेटर के बारे में या भारत की कोई हस्ती के बारे में आप रिकॉर्ड्स या उनकी जीवनी देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, हम आपके लिए वो वीडियो ज़रूर लेके आएंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल को और शेयर करिएगा। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।